नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
चलिए आइए इस वीडियो में हम लोग कुछ प्रश्नों का हल करें जो कि वृत्त से संबंधित क्षेत्रफलों से जुड़े हैं। तो पहला प्रश्न है हमारे पास, एक वृत्त आकार खेत पर 24 रुपए प्रति मीटर की दर से बाड़ लगाने का व्यय रुपए बावन सौ अस्सी है। इस खेत की त्रिज्या ज्ञात कीजिए। तो पहले आइए हम एक बार इस बात को समझें कि 24 रुपए प्रति मीटर की दर का आशय क्या है। तो अगर आप व्यय यहाँ पे देखें जो कि एक मीटर की बाण का आ रहा है वो है रुपए चौबीस। तो अगर हम यहाँ पे बाँध की बात करें जो कि एक मीटर लंबाई की है तो उसका खर्चा रुपए चौबीस है। अब अगर हमारे पास जो खर्चा यहाँ पे है वो बावन सौ अस्सी दिया गया है, इसका मतलब हमने बहुत बड़ी सी कोई बाँध है वो इस्तेमाल की होगी। तो अगर मैं कुछ इसको गोलाई के रूप में दिखाऊं तो वो आपको कुछ इस तरीके का दिखेगा कि काफी ज्यादा हमने यहाँ पे जो बाँध है वो इस्तेमाल करी। तो क्योंकि हमें यहाँ पे खर्चा बता दिया गया है, व्यय पूरा बता दिया गया है, तो हम उससे ये निकाल सकते हैं कि हमने कितनी लंबी बाँध यहाँ पे प्रयोग करी। तो सबसे पहले हम ये चरण कर लेते हैं कि प्रयोग में लाई गई या इस्तेमाल की गई, प्रयोग की गई बाण की लंबाई। तो अगर मेरे पास चौबीस रुपए का खर्चा आता तो मैंने एक मीटर इस्तेमाल की थी, परंतु मेरा व्यय जो है वो बावन सौ अस्सी है। तो इसका मतलब हुआ कि मैंने जितनी भी यहाँ पे बाण इस्तेमाल की उसकी लंबाई हो जाएगी बावन सौ अस्सी और इसको हम भाग देते हैं चौबीस से। तो आइए हम एक बार इसको हल कर लेते हैं। तो अगर मैं दो से हल करूँ, इसको भाग दूँ तो बारह और इसको दो से करूँ तो दो, फिर एक शेषफल तो बारह के लिए छः, फिर आठ के लिए चार और एक ये शून्य। एक बार फिर से इसे दो से करेंगे तो छः, इसको दो से करेंगे तो एक, तीन, दो, शून्य। फिर इसको दो से करेंगे तो तीन और इसको दो से करेंगे तो छः छः, शून्य। फिर इसको तीन से करेंगे तो एक और ये आ गया दो सौ बीस। तो ये क्या है? 220 मीटर लंबा आपने बाँध यहाँ पे इस्तेमाल किया इसके लिए। अब क्योंकि हमें ये बता दिया गया था कि जो हमारा खेत था वो कैसा था, एक वृत्ताकार था, तो यानी हम इस खेत की बात कर रहे हैं और यहाँ पे हमने चारों तरफ़ जो बताई गई यहाँ पे बाँध है वो लगाई। और अब हमसे ये प्रश्न पूछा जा रहा है कि हम इस खेत की त्रिज्या क्या ज्ञात करें। तो आप सबसे पहले ये बात सोचिए कि जो आपने यहाँ पे ये बाँध लगाई है, इसकी जो भी लंबाई है वो इस वृत्त के अनुसार क्या होगी? वो इस वृत्त की परिधि हो जाएगी। क्या मैं सही हूँ? क्योंकि आप अगर बाँध लगा रहे हैं तो वो आप कहाँ लगाएँगे? इसके परिमाप के ही अनुसार तो लगाएँगे। और अगर हम एक वृत्त के परिमाप की बात करते हैं तो परिधि की बात करते हैं, तो इसलिए हमें पता चल गया कि इस वृत्त की जो परिधि है वो 220 मीटर है। और अगर हम ये कह दें कि हमारे पास जो ये खेत था उसकी त्रिज्या जो है वो आर है, तो हम ये कह सकते हैं कि उसकी परिधि कितनी हो जाएगी? टू पाई आर. और टू पाई आर का माप जो है वो हमारे पास 220 आ गया। तो चलिए आइए हल कर लेते हैं और आर का मान निकालने के लिए हम पूरे ही समीकरण में ऐसा करते हैं कि टू पाई से भाग दे देते हैं। तो यहाँ पे जो आपके पास टू पाई था वो देखें यहाँ पे कैंसिल हो गया और यहाँ पे आपके पास 220 बटा टू पाई बचा। तो यहाँ पे 220 है, ये दो है और पाई की जगह पे हम 22 बटे सात रख देंगे और जब यहाँ पे हम बटे सात रखेंगे तो वो ऊपर इस तरह से आ जाएगा। तो 22 एकम बाईस और यहाँ पे ये 10 हो गया, फिर दो और ये पाँच आ गया। तो इसका आशय ये हुआ कि हमारे पास जो खेत था उसकी त्रिज्या कितनी हो गई? 35। और क्योंकि हमने सारी बातें मीटर में करी तो इसकी इकाई भी 35 मीटर हो जाएगी। तो यहाँ पे मैं ये कहना चाहूँगी कि इस प्रश्न में दो काफी जरूरी चरण थे। पहला चरण जरूरी ये निकालना कि जो आपने बांड इस्तेमाल किया उसकी लंबाई कितनी है, और दूसरा ये बात को समझना कि ये जो बांड की लंबाई है वो इस वृत्त से किस प्रकार से संबंधित है, तो वो इस वृत्त की परिधि हो जाएगी। चलिए आइए एक और प्रश्न देखते हैं।
यदि एक वृत्त के परिमाप और क्षेत्रफल संख्यात्मक रूप से बराबर हैं तो उस वृत्त की त्रिज्या ज्ञात कीजिए। तो पहले मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पे क्या कहा जा रहा है। यहाँ पे कहा जा रहा है कि एक वृत्त है और एक वृत्त की कुछ परिमाप या कह लें परिधि है, जिसको मैंने यहाँ पे गुलाबी रंग से आपको दिखाया। और ये कहा जा रहा है कि इसका कुछ क्षेत्रफल भी होगा, जो कि यहाँ पे मैंने सफ़ेद रंग से दिखाया। तो मैं एक बार यहाँ पे लिख दूँ कि जो परिमाप है वो, या फिर कह लें इस जो वृत्त की परिधि है वो गुलाबी रंग से है और जो क्षेत्रफल है वो सफ़ेद रंग से, जो अंदर का आपको यहाँ पे क्षेत्र दिख रहा है, क्षेत्रफल। अब प्रश्न के अनुसार ये दोनों बराबर हैं। तो जब भी ऐसा कोई प्रश्न आपको दिया गया है जहाँ पे दो चीज़ें संज्ञात्मक रूप से बराबर हैं तो हमें बस ये समझना है कि जो उनका मान है वो बराबर है। तो परिमाप का मान अगर कोई हमारे पास वृत्त होता है जिसकी त्रिज्या आर है तो आप क्या लिखेंगे? तो आप ये लिखेंगे कि अगर हमारे पास कोई वृत्त है जिसकी त्रिज्या आर है तो उसका परिमाप हम निकाल सकते हैं टू पाई आर से। और अगर हमारे पास कोई एक वृत्त है जिसकी त्रिज्या आर है तो उसका क्षेत्रफल आप निकाल सकते हैं पाई आर स्क्वायर से। क्योंकि आर स्क्वायर था तो मैंने आर और आर को इस तरह से गुणनफल के रूप में लिख लिया। अब यहाँ पे आपको ये बात समझनी है कि ये जो एक वृत्त है, उसकी इकाई के बारे में हम बात नहीं कर रहे हैं। हम सिर्फ़ बात कर रहे हैं संख्यात्मक मान के बारे में। मतलब जैसे अगर मैं कह दूँ कि क्षेत्रफल जो है वो 20 सेंटीमीटर स्क्वायर है तो इसकी परिधि आपके पास 20 सेंटीमीटर आ जाएगी। तो इस तरीके का आपसे प्रश्न कहा गया है कि अगर आपके पास जो क्षेत्रफल है एक वृत्त का और जो उसकी परिमाप है वो बराबर है संख्यात्मक रूप से तो बताइए कि उसकी त्रिज्या कैसी होगी। तो यहाँ पे आइए हम इसको आगे हल कर लेते हैं और अगर हम पूरे ही समीकरण में यहाँ पे r से भाग दे दें तो देखिए क्या होगा। और r से ही क्यों? पाई r से भाग दे देते हैं, क्योंकि हमें पाई और r दोनों ही तरफ़ समीकरण में दिख रहे हैं। और आपके पास यहाँ पे आ गया कि जो वृत्त की त्रिज्या है वो दो हो जाएगी। अभी देखिए इसकी इकाई जो है वो हमें नहीं पता चली और कारण बिल्कुल साफ़ है कि ये जो आर है उसकी संख्या, उसकी जो भी मान है, वहाँ पे जो अंक है, जो संख्या है वो दो होनी चाहिए।
अगर आप एक वृत्त लेंगे जो दो सेंटीमीटर का है तो भी उसके लिए आपका जो क्षेत्रफल और परिमाप है उसकी संख्यात्मक मान बराबर आएगा। इसलिए हम ये कह सकते हैं कि ऐसे जो वृत्त हैं उसकी त्रिज्या जो है वो दो मात्रक। चलिए आइए अगला प्रश्न देखें। दी गई आकृति में छायाकिंत डिजाइन का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, जहां ए बी सी डी भुजा 10 सेंटीमीटर का एक वर्ग है तथा इस वर्ग की प्रत्येक भुजा को व्यास मानकर अर्धवृत्त खींचे गए हैं। पाई का मान तीन दशमलव एक चार प्रयोग कीजिए। तो यहाँ पे जो हमारे पास प्रश्न दिया गया है उसमें हमें जो ये छायाकिंत यहाँ पे दिखाया गया है ये नीले रंग से, ये आपको क्षेत्रफल जो है वो निकालना है। इस क्षेत्रफल की गणना हमें करनी है। और यहाँ पे हमें ये बता दिया गया है कि यहाँ पे जो ए बी सी डी आपको दिख रहा है वो एक वर्ग है जिसकी हर भुजा 10 सेंटीमीटर है। क्योंकि वर्ग है तो मानी हुई बात है कि सारी भुजाओं का जो मान है वो बराबर ही होगा और इसलिए ये सारी भुजाएं 10 सेंटीमीटर लंबी हो गई। अब आपसे ये कहा जा रहा है कि आप इस नीले वाले क्षेत्रफल का मान निकालिए और ये नीला क्षेत्र हमें मिला कैसे? हमने हर भुजा को एक व्यास मानकर अर्धवृत्त खींचे हैं और तब ये जो है नीला पोर्शन यहाँ पे बन करके आया। तो इस जो आकृति है उसको बेहतर समझने के लिए आइए इसको थोड़ा सा तोड़ लें। और क्या हम इसको इस तरीके से कह सकते हैं कि हमारे पास अगर एक ये आकृति थी जिसमें हमने दो ये सामने समांतर जो यहाँ पे इसकी भुजाएं थी उस पे अर्धवृत्त बनाए और फिर हमने दो जो बाकी समांतर यहाँ पे भुजाएं थी उन पे अर्धवृत्त बनाए और फिर उनको जोड़ दिया तो हमको इस तरीके का एक आकृति मिल गई। और यहाँ पे अब हम ये कह सकते हैं कि जो दी गई आकृति है उसमें अगर हमें नीला क्षेत्रफल निकालना है, नीला क्षेत्रफल निकालना है तो वो किसके बराबर हो जाएगा? वो वर्ग के क्षेत्रफल, वर्ग क्षेत्रफल के में से आप कौन सा क्षेत्रफल हटा दें? आप हटा दें काला क्षेत्रफल। तो अगर आप वर्ग क्षेत्रफल में से काला क्षेत्रफल हटा दें तो आपको नीला क्षेत्रफल मिल जाएगा। और अब ये प्रश्न आता है कि वर्ग क्षेत्रफल क्या होगा? तो वर्ग क्षेत्रफल तो एक काफी आसान बात है क्योंकि हमें यहाँ पे भुजा दी गई है तो वर्ग क्षेत्रफल हो जाएगा दस गुना दस। और अगर हम काले क्षेत्रफल की बात करें तो काला क्षेत्रफल हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि चार क्षेत्रफल एक, दो, तीन और चार जो यहाँ पे आपको हिस्से दिख रहे हैं, जो क्षेत्र दिख रहे हैं, उनके क्षेत्रफल का अगर आप योग कर दें तो मिल जाएगा। तो यहाँ पे अब हमें क्या करना है, इन एक, दो, तीन, चार जो ये हिस्से हैं, उनका क्षेत्रफल निकालना है। और अगर मैं इस एक, दो, तीन, चार को, क्योंकि हमें योग करके निकालना है तो हम इसका क्रम बदल के भी लिख सकते हैं। तो एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार को आइए हम ऐसे लिख लें, एक प्लस तीन और दो प्लस चार, है ना? और आप अगर एक प्लस तीन यहाँ से निकालना चाहेंगे तो वो इस वर्ग में से ये दोनों नीले जो यहाँ पे हिस्से हैं वो हटा दें। तो वर्ग तो हमारे पास फिर से क्या था? दस सेंटीमीटर भुजा वाला, और यहाँ पे उसका जो क्षेत्रफल है वो हो जाएगा दस का द्विघात वर्ग निकालने के लिए। और फिर हम उसमें से क्या हटा दें? यहाँ पे मिलने वाला जो नीला हिस्सा है, और नीला हिस्सा क्या होगा? एक पूर्ण गोला, क्योंकि दो अर्ध गोले मिला लेंगे तो मिलेगा एक पूर्ण गोला। तो एक पूर्ण गोले के लिए हमारे पास क्षेत्रफल क्या होता है? पाई आर स्क्वायर. यही चीज हम क्या करेंगे? यहाँ पे करेंगे। और यहाँ पे भी हमारे पास जो वर्ग है उसका जो क्षेत्रफल है वो दस स्क्वायर आ जाएगा, और उसमें से हम अगर नीला हिस्सा हटाएँगे तो दो अर्ध गोले मिलके एक पूर्ण गोला, जो कि पाई आर स्क्वायर हो गया। अब क्योंकि जो ये गोले हैं, ये अर्ध गोले हैं, ये बन रहे हैं सेम ही वर्ग की भुजा पे, तो आर जो है वो बराबर होगा, और आर का मान कितना होगा? अगर हम यहाँ पे ये देखें कि ये आर का मान कितना होगा, त्रिज्या कितनी होगी, तो वो इस भुजा की आधी हो जाएगी, यानी कि पांच। तो आइए पहले मैं इसको थोड़ा सा सरल तरीके से गणना करने के लिए लिख लूं। तो 100 में से पाई आर स्क्वायर गया, और ये भी 100 में से पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। तो आइए इसको हम लिख लेते हैं कि जो भी इसका मान आएगा हमें उसका गुणनफल दो से करना है। फिर हमारे पास 100 आया और इसमें माइनस हम कर दें पाई, क्योंकि हमें दिया गया था तीन दशमलव एक चार, और इससे हमें जो है इसकी त्रिज्या का जो स्क्वायर है उसका गुणनफल करना है, तो 25 हो जाएगा, क्योंकि 5 का स्क्वायर 25 होता है, और जो भी हमारे पास यहाँ पे उत्तर आएगा हमें उसको दो से गुना करना है। तो चलिए आइए यहाँ पे लिख लेते हैं, क्योंकि हमें एक प्लस दो प्लस तीन चार प्लस चार हिस्सों का जो भी क्षेत्रफल था उसका योग मिल चुका है। तो ये आ गया 100, और यहाँ से हमें क्या घटाना है, 100 माइनस तीन दशमलव एक चार को 25 से गुना करके और फिर दो से पूरे इसको गुना करके। तो चाहिए चलिए आइए इसे हल करें। 100 माइनस सौ माइनस अगर हम 25 से तीन दशमलव एक चार को गुना करते हैं तो देखिए क्या मिलेगा। तो तीन दशमलव एक चार को पच्चीस से अगर पाँच करेंगे तो दो, सात और ये पंद्रह और ये आ गया छः सौ अट्ठाईस। तो ये ज़ीरो, ये पाँच और ये आठ और ये सात और क्योंकि यहाँ पे दो दशमलव थे स्थान तो यहाँ पे भी दो दशमलव स्थान आ जाएँगे। तो यहाँ पे मेरे पास आ गया अठहत्तर दशमलव पाँच ज़ीरो और इसका मुझे गुणनफल अब दो से करना है। फिर ये आ गया सौ और यहाँ पे अगर हम सौ में से इसको घटाएँगे तो हमारे पास आ जाएगा इक्कीस दशमलव पाँच और फिर इसको दो से गुणनफल करना है। फिर यहाँ पे आ जाएगा सौ और इक्कीस दशमलव पाँच को अगर हम दो से गुणनफल निकालेंगे तो ये हो जाएगा तिरालीस और इस तरह से हमारे पास जो उत्तर बचा वो हो जाएगा सत्तावन और सेंटीमीटर स्क्वायर। तो इस तरह से हमें यहाँ पे उत्तर मिल गया सत्तावन सेंटीमीटर स्क्वायर। यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात ये थी कि इस आकृति में जो छायाकिंत हमको क्षेत्र दिया गया था, वो तो हमको बहुत ही जटिल सा लग रहा था। ऐसा लग, मालूम दे रहा था कि कोई फूल है और उसकी पत्तियाँ हैं, उसका हम कैसे क्षेत्रफल निकालेंगे। परंतु अगर कोई भी आपको प्रश्न दिया गया है, आप उसको छोटी-छोटी समस्याओं में अगर विभाजित कर लें तो देखिए किस तरीके से आसानी से जो प्रश्न है वो हल हो गया। चलिए आइए एक और रोचक प्रश्न देखें इसी विषय पर। दी गई आकृति में छायाकिंत भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। यदि PQ 24 सेंटीमीटर, PR 7 सेंटीमीटर तथा O वृत्त का केंद्र है। तो यहाँ पे हमें छायाकिंत जो भाग है उसका क्षेत्रफल निकालना है। तो छायाकिंत क्षेत्रफल सबसे पहले लिख लेते हैं कि क्या होगा। तो छायाकिंत अगर हम क्षेत्रफल की बात करें तो आप देख सकते हो कि वो क्षेत्रफल जो है वो इस अर्धवृत्त, अगर हम इस वृत्त का अर्धवृत्त ले लें, मतलब हम कौन से वृत्त की बात कर रहे हैं, यहाँ पे इस पूरे वृत्त की बात कर रहे हैं, और उसमें से हम ये त्रिभुज हटा दें, मतलब इस पूरे ही वृत्त में से अगर हम ये त्रिभुज हटा दें तो आपको छायाकिंत जो जगह है वो मिल जाएगी। मुझे आशा है आप ये बात समझ पा रहे हैं यहाँ पे। और चलिए आइए अब इसको पूरा कर लेते हैं जो हम लिख रहे थे कि अर्ध वृत्त क्षेत्रफल में से आप त्रिभुज का क्षेत्रफल अगर घटा देंगे तो आपको जो छायाकिंत क्षेत्रफल है वो मिल जाएगा। तो अब प्रश्न ये उठता है कि अर्धवृत्त का क्षेत्रफल हम कैसे निकालेंगे। तो अर्धवृत्त का क्षेत्रफल निकालने के लिए तो आपको त्रिज्या चाहिए, और त्रिज्या जो है वो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि OR से भी हम संकेत कर सकते हैं, OQ से भी संकेत कर सकते हैं, और अर्धवृत्त का क्षेत्रफल हो जाएगा पूरे वृत्त के क्षेत्रफल और उसका आधा।
और अगर हम त्रिभुज के क्षेत्रफल की बात करें तो त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालने के लिए हमें कुछ ना कुछ यहाँ पे सोचना पड़ेगा। अब यहाँ पे मैं आपको एक बहुत ही ज़रूरी चरण बताने जा रही हूँ और जो कि शायद इस प्रश्न का मैं कहूँ तो सबसे ज़रूरी चरण है। ये बात देखना कि जो ये त्रिभुज बन रहा है, ये एक समकोण त्रिभुज है, क्योंकि हमारे पास जो भी कोण एक अर्धवृत्त में बनता है, वो एक समकोण होता है। और क्योंकि ये एक समकोण त्रिभुज है तो इसका क्षेत्रफल निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? इसकी दोनों भुजाएँ जो एक दूसरे से समकोण पे हैं, उनका हमें गुणनफल लेके आधा करना है। क्योंकि हम देख, जानते हैं कि half into base into height अगर हम करना चाह रहे हैं तो हमें क्या करना है? यहाँ पे ज़्यादा कुछ नहीं करना, क्योंकि ये दोनों भुजाएँ यहाँ पे हमें दी गई हैं, जो कि एक आधार बना लेंगी और एक लंबाई हमें बता देंगी। तो आधा, इस तरह से हमने त्रिभुज का जो क्षेत्रफल है वो तो निकाल लिया। अब प्रश्न ये उठता है कि अर्धवृत्त के क्षेत्रफल के लिए हम त्रिज्या कहाँ से लाएँ? और इसका भी उत्तर आपको इस समकोण से ही मिल जाएगा, क्योंकि समकोण यहाँ पे त्रिभुज होने की वजह से हम यहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम इस्तेमाल कर सकते हैं। और पाइथागोरस थ्योरम के अनुसार जो भी हमारे पास समकोण के विपरीत यहाँ पे रेखा होती है, जो भुजा होती है, उसका अगर हम वर्ग ले लें तो अगर हम यहाँ पे देखें तो वो भुजा हो गई क्यू आर, उसका अगर हम वर्ग ले लें तो वो बाकी दोनों ही भुजाओं के वर्ग के योगफल के बराबर होगा। तो पी क्यू का अगर हम वर्ग लें और आर पी का अगर हम वर्ग लें और स्क्वायर कर दें, वर्ग मतलब स्क्वायर कर दें, और फिर जो ये हमारे पास योगफल आएगा वो इस सबसे बड़ी वाली भुजा के वर्ग के बराबर होगा। अब सबसे बड़ी भुजा जो यहाँ पे है वो तो इस दिए गए वृत्त की क्या है, व्यास है। तो जो व्यास है उसको हम त्रिज्या के रूप में लिख सकते हैं टू आर, और यहाँ पे जो आपके पास पी क्यू है उसका मान 24 दिया गया है और आर पी का मान सात दिया गया है। तो चलिए आइए इसे हल कर लें। तो अगर हम इसका वर्ग निकालेंगे तो फोर आर स्क्वायर, चौबीस का वर्ग हमारे पास आ जाता है फाइव सेवेंटी सिक्स और सेवन का वर्ग कह लें तो उनचास। तो अगर हम इन दोनों ही यहाँ पे जो पद आ रहे हैं इनका योगफल निकालें तो 625 आ जाएगा और हमारे पास ये आ गया आर स्क्वायर अगर हम पूरे ही समीकरण में चार से भाग देते।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमें आर स्क्वायर का मान जो है 625 बटे चार मिल गया। और अगर अब हम आर का मान निकालना चाह रहे हैं तो हम पूरे ही इस समीकरण में वर्गमूल ले लें तो जो कि 25 बटे दो आ जाए। तो चलिए आइए यहाँ पे इस मान को रख देते हैं। तो पाई, क्योंकि प्रश्न में हमें नहीं दिया गया तो इसको बाईस बटे सात ले लेते हैं और पाई बटे दो था तो यहाँ पे हमें दो लिखना है। और फिर हमें आर स्क्वायर से इसका मान करना है तो आर स्क्वायर में चाहिए तो आप 625 बटे चार भी लिख दीजिए और चाहे तो आप 25 बटे दो का स्क्वायर ले लीजिए, जैसा भी आपको ठीक लगे, दोनों ही चरण से आपको जो उत्तर है सही मिलेगा। फिर अगर हम इस त्रिभुज के क्षेत्रफल की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे हमें मिल रहा है आधा सात और चौबीस, इनका गुणनफल तो ये हो गया बारह, और बारह और सात का गुणनफल हमारे पास चौरासी आ जाता है। और आइए देखते हैं कि इसका पहला भाग क्या होगा यहाँ पे। तो ये हो गया दो और ये हो गया ग्यारह। तो हमारे पास आ रहा है ग्यारह और छह सौ पच्चीस का गुणनफल। तो अगर हम ग्यारह से छह सौ पच्चीस का गुणनफल निकालेंगे तो पाँच, सात, आठ, छः और फिर यहाँ पे हमारे पास आ रहा है अट्ठाईस। तो चलिए आइए यहाँ पे हम एलसीएम लेकर के इसको हल कर लें। तो एक और अट्ठाईस का एलसीएम अट्ठाईस ही आ जाएगा। यहाँ पे हमारे पास अड़सठ सौ पचहत्तर ही आएगा। और अगर हम चौरासी और अट्ठाईस का एक बार गुणनफल करें तो वो हमें करना पड़ेगा। तो अट्ठाईस और चौरासी का गुणनफल करना है। तो आठ से अगर हम चार को गुना करेंगे तो बत्तीस, हासिल लगा तीन, आठ और आठ चौसठ और तीन सड़सठ। और दो को अगर हम चार से करेंगे तो आठ और दो को अगर हम आठ से करेंगे तो सोलह। दो, पाँच, तीन, दो। तो यहाँ पे मेरे पास यहाँ आ गया दो, तीन, पाँच, दो। चलिए आइए एक बार हम यहाँ पे इन दोनों का जो है सब्ट्रैक्शन लिख करके आंसर निकाल लें। तो सिक्स एट सेवन फाइव में से मुझे two three five two subtract करना है तो मुझे मिला थ्री टू फाइव फोर। तो उत्तर मेरे पास क्या आ गया यहाँ पे? पैतालीस सौ तेईस बटे अट्ठाईस, और जिसकी इकाई क्या हो जाएगी? क्योंकि सारे मान सेंटीमीटर में थे और क्षेत्रफल है तो सेंटीमीटर स्क्वायर। तो यहाँ पे आपको क्या बात ध्यान रखनी है? आपको यहाँ पे ये बात ध्यान रखनी है कि हमारे पास जो ये कोण है क्यू पी आर उसका मान 90 डिग्री होगा। ये 90 डिग्री ही एक तरीके से हमारा पूरा प्रश्न हल कर रहा है। त्रिज्या निकालने के लिए भी हमने पाइथागोरस थ्योरम का उपयोग किया, जो कि तभी कर सकते हैं जब उसमें से एक कोण 90 डिग्री हो, या कह लें हम कि हमारा जो त्रिभुज है वो समकोण हो। और यहाँ पे आप ये भी देख सकते हैं कि हम इस त्रिभुज का भी जो क्षेत्रफल है वो इसी प्रकार निकाल पाए आसानी से, क्योंकि हमारे पास यहाँ पे जो दो भुजाएँ थी वो समकोण पे थी और उनका अगर हम गुणनफल लेके आधा कर लेंगे तो हमें त्रिभुज का जो क्षेत्रफल है वो मिल जाएगा। मुझे आशा है कि मैंने इस वीडियो में आपको जो भी बातें बताई आपको अच्छे से समझ आई होंगी।